हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आयु से संबंधित प्रश्न को यहाँ पे हल करेंगे। फ्रेंड्स, आयु से संबंधित प्रश्न के हल करने का तात्पर्य यह है कि जैसे आपको पिता की आयु ज्ञात करना हो, पुत्र की आयु ज्ञात करना हो, बहन की आयु ज्ञात करना हो या माँ की आयु ज्ञात करना हो तो आप किस प्रकार से ज्ञात करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको हम प्रश्न के माध्यम से समझाएंगे जिससे आपका कंसेप्ट एकदम क्लियर होगा। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने यह प्रश्न है कि माँ की आयु उसके पुत्र की आयु की पाँच गुनी है, तो आठ वर्ष बाद माँ पुत्र की आयु से तिगुनी हो जाएगी, तो दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। यानी कि आपको वर्तमान आयु ज्ञात करना है। फ्रेंड्स, इस प्रकार का प्रश्न जब भी आपको मिले तो इन दोनों में तुलना कीजिए। जैसे यहाँ पे आपका माँ दिया है और यहाँ पे पुत्र दिया है, तो इन दोनों में देखेंगे कि दोनों में किसकी उम्र छोटी है। जिसकी उम्र छोटी होगी उसी की उम्र को अपने तरफ से मान लिया जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अपने तरफ से मानते हैं कि माना किसकी उम्र छोटी होगी, तो फ्रेंड्स आप बताएंगे पुत्र की उम्र। तो यहाँ पे आप मानेंगे कि पुत्र की आयु क्या मानेंगे आप कि पुत्र की आयु क्या मानेंगे, मान लीजिए यक्स वर्ष, यानी कि जो पुत्र की वर्तमान आयु है कितना मानेंगे आप, यक्स वर्ष। तो माँ की आयु कितना होगी फ्रेंड्स, देखिए यहाँ माँ की आयु, ये क्या है, माँ की आयु, यानी कि जो यहाँ पे हम मान रहे हैं फ्रेंड्स वर्तमान आयु मान रहे हैं। देखिए सवाल को पढ़िए, माँ की आयु जो है पुत्र की आयु कितनी गुनी है, पाँच गुनी। देखिए पुत्र की आयु यदि हम माने हैं यक्स, तो माँ की आयु कितनी हो जाएगी, पाँच गुना मतलब गुणा कर दीजिए, पाँच एक्स वर्ष हो जाएगा। यानी कि माँ की वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी, पाँच एक्स वर्ष। ठीक है, चलिए अब पढ़िए। देखिए फ्रेंड्स, अब पूछ क्या रहा है कि आठ वर्ष बाद माँ पुत्र की आयु से तिगुनी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स पहले ये तो वर्तमान आयु है, अब हम क्या करते हैं कि आठ वर्ष बाद ज्ञात करते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखिए कि आठ वर्ष बाद पुत्र की आयु, ठीक है, यानी आठ वर्ष बाद पुत्र की आयु क्या हो जाएगी, तो आठ वर्ष बाद यानी कि आपका वर्तमान आयु यक्स है, और जब फ्रेंड्स बाद में निकालना होगा तो इसमें क्या करेंगे, यहाँ पे आठ जोड़ देंगे, यानी कि यक्स प्लस आठ वर्ष हो जाएगा। यानी आठ वर्ष बाद पुत्र की आयु कितना होगा, यक्स प्लस आठ। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स माँ की आयु भी ज्ञात कर लीजिए। देखिए आठ वर्ष बाद माँ की आयु कितना हो जाएगा फ्रेंड्स? तो देखिए माँ की वर्तमान आयु कितना है, पाँच यक्स, तो यहाँ पे लिखेंगे पाँच एक्स प्लस आठ वर्ष। ठीक है, अब फ्रेंड्स चलिए प्रश्न को पढ़ते हैं। प्रश्न यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिया है, यहाँ पूरे प्रश्न को पहले देखिए कि आठ वर्ष बाद माँ पुत्र की आयु से तिगुनी हो जाएगी। अब देखिए क्या करा है कि दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो आठ वर्ष बाद तो आप ज्ञात किए हैं, लेकिन वो क्या हो रहा है कि आठ वर्ष बाद जो माँ की आयु है पुत्र की आयु की तिगुनी हो जा रही है। तो इसी को अब याद रखना है कि तिगुना हो रहा है। तो फ्रेंड्स क्या कीजिएगा कि यक्स प्लस आठ इस तरह, ये पुत्र की आयु है, यहाँ पे यानी कि लिखिए पुत्र और यहाँ पे लिखिए माँ। यहाँ पे क्या लिखेंगे फ्रेंड्स, पुत्र लिख लीजिए, यहाँ पे माँ और बराबर का चिन्ह दीजिए, पाँच एक्स प्लस आठ लिखिए। यहाँ पे कह रहा है कि जो माँ की आयु है वो पुत्र की आयु की कितनी गुनी है, तीन गुनी। तो यहाँ पे तीन का आप गुणा कर लीजिए, पुत्र में क्या करेंगे, तीन का गुणा करेंगे। इन दोनों को बराबर करने के लिए तीन का गुणा करना पड़ेगा। अब इसका आप क्या करिए, गुणा, देखिए तीन का यक्स में करेंगे तीन यक्स होगा, तीन का आठ में करेंगे तीन आठ चौबीस होगा, देखिए पाँच यक्स होगा प्लस आठ होगा। अक्षर को एक साइड कीजिए, अंक को एक साइड। तो यहाँ पे देखिए चौबीस है तो चौबीस रहने दीजिए, आठ को इधर पक्षांतर कर लीजिए आठ हो जाएगा। ये पाँच यक्स है तो पाँच यक्स और इधर पक्षांतर करके तीन यक्स लिख लीजिए। ठीक है, अब चौबीस में से आठ घटाएंगे तो बचेगा सोलह, पाँच यक्स में से तीन यक्स घटाएंगे तो होगा दो यक्स, दो को पक्षांतर करेंगे तो सोलह बटा के दो होगा और बराबर यहाँ पे यक्स बचेगा, यानी कि देखिए दो एक एम दो, दो आठ है सोलह होगा, यानी कि यक्स बराबर कितना हो जाएगा, आठ वर्ष। तो फ्रेंड्स यहाँ पे यक्स को क्या माने थे हम, तो यक्स को माने थे पुत्र, यानी कि पुत्र की वर्तमान आयु कितना हो जाएगा, आठ वर्ष होगा। देखिए फ्रेंड्स माँ की वर्तमान आयु कितना माने थे, यहाँ पे एक बार आपको दिखा देते हैं जो माने हैं। देखिए पुत्र की आयु को माने हैं यक्स, तो आपका यक्स का मान आठ आया है, जबकि माँ को माँ की वर्तमान आयु क्या माने हैं, पाँच यक्स, तो यहाँ पे माँ की आयु यहाँ पे लिखेंगे, माँ की आयु कितना हो जाएगा पाँच एक्स, यानी कि पाँच गुणे एक्स, देखिए पाँच एक्स के जगह कितना होगा आठ, पाँच आठ है चालीस, ये हो जाएगा। देखिए पुत्र की वर्तमान आयु आठ वर्ष है तो माँ की वर्तमान आयु कितना होगा, चालीस वर्ष होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप आयु संबंधी प्रश्न को हल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।